नमस्कार, मैं pankaj prasoon. राहुल गांधी कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में एक सेमिनार अटेंड करने जा रहे हैं और वहां पे वो बंद कमरे में मीटिंग भी करेंगे और विषय है बिग डाटा एंड डेमोक्रेसी। ये डाटा की जब बात आई तो आज ही पवन खेड़ा है कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता, उन्होंने एक बहुत विस्फोटक खुलासा किया है। उन्होंने कहा है कि इजराइल की एक कंपनी के जरिए विश्व भर के 30 देशों में चुनाव को प्रभावित किया गया। इस कंपनी का नाम है जॉर्ज और जिस सॉफ्टवेयर का यह कंपनी इस्तेमाल करती है चुनाव को प्रभावित करने के लिए उसका नाम है एम्स, AIMS। इसका फुल फॉर्म है एडवांस इंपैक्ट मीडिया सॉल्यूशन। ये जो कंपनी है जॉर्ज, इसको चलाने वाले भाई साहब हैं तल हनन। ये इजराइल के नागरिक हैं और इजराइल के स्पेशल फोर्सेज में इंटेलिजेंस अधिकारी रह चुके हैं। अब कांग्रेस का यह आरोप है कि जो बीजेपी आईटी सेल का काम करने का तरीका है और जिस तरह से ये जॉर्ज कंपनी अपने सॉफ्टवेयर एम्स का इस्तेमाल करती है, दोनों में कहीं ना कहीं समानता है। वो जांच की मांग कर रहे हैं। ये सॉफ्टवेयर दरअसल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आधार पर काम करता है। वो एक साथ एक क्लिक में तीस हजार नए प्रोफाइल बन, बना सकता है फेसबुक पे, ट्विटर पे, लिंक्डइन पे, यूट्यूब पे, इस तरह के तमाम जो सोशल साइट्स हैं। और वहां से ये मनमाफिक मैसेज, अपनी तरह का मैसेज वो भेज सकता है। आरोप ये है कि मीटू कैंपेन हो, उसमें इस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया गया था, इनकी सेवाएं ली गई थी। आरोप यह भी है कि स्प्रिंग रिवॉल्यूशन जो कि अरब देशों में हुआ था, इजिप्ट की क्रांति, आपको याद होगा कि तहरीर स्क्वायर पर हजारों लोग जुटे थे और वहां की सरकार बन गई थी। उस वक्त हुस्नी मुबारक थे, उनकी सत्ता को उखाड़ कर फेंक दिया गया था। उसमें भी यही जॉर्ज की कंपनी जो है उसके एम सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया गया था। और the Guardian, ब्रिटेन की एक अखबार है, उसमें खबर छपी है कि उस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल इंडिया के कुछ कॉरपोरेट हाउसेस और कुछ पॉलिटिकल पार्टी कर रहे हैं। आरोप बेहद गंभीर है। ये the Guardian की माने तो दुनिया भर में एम सॉफ्टवेयर की मदद से कई सोशल मीडिया कैंपेन चलाए गए हैं और 30 देशों के आसपास वहां सरकार को या जो कंपनी के जो सीईओ हैं या कहीं के मेयर थे उनको सत्ता से उखाड़ फेंक दिया गया, उनकी जगह पे दूसरे को ये किया गया, एस्टेब्लिश किया गया है। अगर ये बात है तो Guardian की इस रिपोर्ट का मैं सोर्स देख रहा था कि Guardian दावा करता है कि हमारी ये इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म है।
तो Samachar Plus के अंदर की बात, Guardian की बात पे थोड़ी ना भरोसा कर लेगा। मैंने अपनी ओर से और तहकीकात की और तहकीकात में पता चला कि इस तरह की खबरें सबसे पहले फ्रांस के एक वेबसाइट द फॉरबिडन में छपी थी और द फॉरबिडन में उस खबर को छापने वाले तीन भारतीय थे। ये 2020 में छपी थी ये खबर और उन तीनों भारतीयों का नाम था सृष्टि जसवाल, ओशिका नियोगी और प्रज्वल भट्ट। अब इन तीनों के बारे में मैंने पता किया कि ये तीनों कौन हैं और कितना इन्होंने इन्वेस्टिगेट किया है जिससे कि इन्होंने इजराइल की एक कंपनी के सॉफ्टवेयर तक का पता लगा लिया। तो इन तीनों की लाइफ हिस्ट्री मुझे मिली। सबसे पहले बात करते हैं सृष्टि जसवाल से। सृष्टि जसवाल पहले हिंदुस्तान टाइम्स में काम करती थी। हिंदुस्तान टाइम्स में काम करने के दौरान उन्होंने ट्वीट किया था भगवान श्री कृष्ण के बारे में। उसमें उन्होंने भगवान श्री कृष्ण के बारे में आपत्तिजनक टिप्पणियां की थी, उन्हें ओमनाइजर वगैरह बताया था। उनके इस ट्वीट के बाद सृष्टि जसवाल को हिंदुस्तान टाइम्स में नौकरी से निकाल दिया। अब नौकरी से निकलने के बाद कहां गई सृष्टि जसवाल? ये गई द कारवां में। द कारवां में ज्वाइनिंग के दौरान इन्हें दो बड़ी रकम मिली। सैलरी की बात मैं नहीं कर रहा हूं। सृष्टि जसवाल को पुलित्जर सेंटर से एक बहुत बड़ी रकम मिली। पुलित्जर सेंटर को फंड करने वाले जो लोग हैं, Ford Foundation, George Soros, Rockefeller, Bill Gates Foundation, Omidyar Network. इसी सृष्टि जसवाल को नेशनल फाउंडेशन ऑफ इंडिया से फेलोशिप भी मिली और नेशनल फाउंडेशन ऑफ इंडिया को फंड कौन करते हैं? वही पुलित्जर फाउंडेशन वाले, George Soros, Ford Foundation, Rockefeller Foundation, Bill Gates Foundation, Omidyar Network और अजीम प्रेमजी। हिंदुस्तान टाइम्स में भगवान श्री कृष्ण के बारे में आपत्तिजनक टिप्पणी करने से निकाले जाने के बाद दो संस्थाओं ने इन्हें फंड दिया। एक ने मीडिया फेलोशिप दिया और एक ने फंड दिया। पुलित्जर सेंटर ने फंड दिया और जो नेशनल फाउंडेशन फॉर इंडिया है वहां से फेलोशिप मिली। नेशनल फाउंडेशन ऑफ इंडिया की जो मीडिया को जो फेलोशिप देने वाली जो एडवाइजरी कमेटी है उसमें है सीमा चिश्ती। सीमा चिश्ती सीताराम येचुरी की पत्नी है, आप सबको पता है। द कारवां, माफ कीजिए, द वायर जो वेबसाइट है उसकी एडिटर है। उन्होंने इन्हें फेलोशिप दिलवा दिया और कारवां में नौकरी भी मिल गई। उसके बाद जो दूसरे शख्स है, तीन लोगों ने मिलकर लिखा था, ओशिका नियोगी और प्रज्वल भट्ट।
Oshika Niyogi, Prajwal Bhatt the News Minutes website में काम करते हैं और इनका भी वही हिस्ट्री है कि इन्होंने भी फेलोशिप प्राप्त किया वही नेशनल फाउंडेशन फॉर इंडिया से, जिसको जिसको फंड करते हैं सोरोस फॉर फाउंडेशन, रॉकफेलर वगैरह। और जो ओशिका नियोगी ये द वायर में काम करती है। इन तीनों ने 2020 में फ्रांस की एक वेबसाइट के लिए ये सारी कहानी लिखी और वो रेफरेंस दी थी गौरी लंकेश के मर्डर केस की कि गौरी लंकेश का मर्डर हुआ लेकिन यहाँ भारत की मुख्य धारा की मीडिया न इसे छाप सके। इसके लिए बीजेपी आईटी सेल ने इजराइल की कंपनी जॉर्ज की मदद ली, जिसने अपने सॉफ्टवेयर एम्स के जरिए दूसरी तरह की खबरें प्लांट की, जिससे गौरी लंकेश का ये मामला मर गया। और अब उसी खबर को, द फॉरबिडन की खबर को Guardian ने छापा है और Guardian के खबर के आधार पर पवन खेड़ा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिया आज। ये सारा नेटवर्क अब कुछ समझ में आया कि चल क्या रहा है। और मैंने जिस खबर से शुरुआत की थी, राहुल गांधी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में लेक्चर देने जा रहे हैं और बंद कमरे की मीटिंग भी है उनकी। और जो तीन लोग जिन्होंने इस खबर को शेयर किया है कि किसके साथ उनकी बातचीत है, उसमें एक शख्स सृष्टि जसवाल भी हैं। खैर, ये तो हो गई राष्ट्रीय खबर। अब आते हैं अपने झारखंड की ओर। झारखंड में आज की बड़ी पॉलिटिकल खबर चमरा लिंडा को लेकर है। बिशुनपुर के झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक, इन्होंने राजधानी रांची के प्रभात तारा मैदान में आदिवासी अधिकार महारैली की। भीड़ भी काफी जुटी। एक अंदाज के मुताबिक जो दावा किया जा रहा था वहां आयोजक के द्वारा कि 25 से 50 हजार लोग वहां थे। आदिवासी अधिकार महारैली में चमरा लिंडा ने दो तीन मुख्य बातें कही। एक तो जो उनका एजेंडा था इस आदिवासी अधिकार महारैली करने का कि किसी भी दूसरी जाति को अब हम एसटी में शामिल नहीं होने देंगे। खास करके उन्होंने कहा कि कुर्मी, जो कुर्मी महतो हैं वो एसटी में शामिल होना चाहते हैं लेकिन हम नहीं होने देंगे। दूसरी महत्वपूर्ण बात उन्होंने ये कही कि हाल के दिनों में कुछ जातियों को एसटी में शामिल किया गया है, भोक्ता वगैरह। उन्होंने कहा कि जब भी कोई जाति एसटी में शामिल होती है तो चमरा लिंडा की माने तो ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल से रिकमेंडेशन लेना होता है, जो कि इनके केस में नहीं लिया गया। वो, वो कह रहे हैं कि हम इसका विरोध करते हैं। जो दूसरा एजेंडा था उनका वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है और अंदर की बात वो है। अंदर की बात ये है कि चमरा लिंडा झारखंड मुक्ति मोर्चा के मुख्य धारा की राजनीति से थोड़े से अलग हैं। कोई पूछ नहीं रहा। हाल के दिनों में झारखंड पार्टी, एनी होरो की पार्टी, जिसे ज्वाइन किया है पूर्व महाधिवक्ता अजीत कुमार ने, चमरा लिंडा और झारखंड पार्टी में कुछ बातचीत हुई है और बातचीत ये है कि हम झारखंड पार्टी कम से कम 30 से 35 विधानसभा सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े करेगी और उससे पहले वो जो चिन्हित विधानसभा सीटें हैं वहां आदिवासियों का सम्मेलन कराया जाएगा। जाहिर है चमरा लिंडा की ख्वाहिश है कि वो झारखंड पार्टी में शामिल हों, उसका चेहरा बने और ये जो 30-35 सीटों पे चुनाव लड़ना है वहां कैंपेन करें और हर तरह से मदद करें। लेकिन झारखंड पार्टी के अंदर कुछ लोग चमरा लिंडा को शायद चेहरा बनाने को तैयार नहीं है और चमरा लिंडा ने अपनी उसी ताकत को दिखाने के लिए आज आदिवासी अधिकार महारैली की राजधानी रांची के प्रभात तारा मैदान में और 25 से 30 हजार लोगों को जुटाया भी। आगे अब क्या होगा ये तो या तो चमरा लिंडा जानते हैं या झारखंड पार्टी जानती है, लेकिन झारखंड पार्टी का 30 से 35 सीटों पर चुनाव लड़ने का मकसद क्या हो सकता है? उनकी इच्छा तो यही है कम से कम 5 से 7 विधायक अगले विधानसभा चुनाव के बाद झारखंड पार्टी के सिंबल पर जीत कर पहुंचे और अगर ऐसा हो सका तो सचमुच खेला हो जाएगा। नमस्कार।